आज वनके स्वेपने पार हम इसाइश न रहें हमेश्याशन ते स्क्शन ऐसे लगा से एकक्शन एन्हें गारोरा आपकों से नहीं है कि यह से कोई दी शाणोड में दो करते हैं तीन गंटों में अैंड यह पास टाइम थोड़ा संपरा पार पिंडिक और इसमें आपके पास सोचने का सोचने का फ्रेम वर्फटारें और उसके बार लिखने का हर चीज का टाइम अवेलिबल होता है अराम से अराम से वेपर पुड़ा रहता है क्योंकि एक ऐसे अराउंड हजार से बारां वस्तों वर्ड्स में लिखना है तो यह राम से वह जाता है तरह से कॉश्चन देखे जाएं तो आपके टोटल मदल्ब करके दस कॉश्चन अटेमिट करने हैं जहां पर आपके प्रमें 20 करने होता है अगर मैं बता हूं तो कि इसी कारण देखो अब ऐसे सबसे पहले सिलेक्ट कैसे करना होता है ऐसे सिलेक्शन के लिए हमेशा दो चीज़े देखनी है सबसे पहली चीज जो तुमसे जुड़ी हुई है एक चीज तुमसे जुड़ी हुई है एक चीज बाकी जो पेपर दे रहे हैं उतसे जुड़ी हुई है पहली चीज है नॉलेज नॉलेज और इसी के साथ दूसरे तरीके से लिख सकते हैं अंडरस्टेंडिंग सबसे पहले कोई भी जो ऐसे के हेडिंग देखो यूपी ऐसे होते हैं इसमें डिरेक्ली ऐसे नहीं होता कि पर दूसरी साइड पर यह सबसे बड़ा बेनिफिट भी है जब तुम्हें टॉपिक डिफाइंड नहीं है उसका मतलब है कि तुम जहां मर्जी से नॉलेज उठाके उस ऐसे के अंदर लिख सकते हैं अर सबसे अच्छे ऐसे आचली वही होते हैं जो चितना ज्याधा बड़ा अरिया कवर करते हैं उसकी आप फेरे वाई के जब आप बाकी हम हफ्ते में करते हैं और इसके फ्रू जो बिल्डज और घरो गए जो अपनी और अपनी बिल्ड़ायटिंग स्किल बिल्डब करो गए हुँ वह कूँ कहता हूं कि रोज आंसर लिखो जब आंसर लिखते जाओंगे खुद को अपनी कमिया भी जाएंगी कुछ से चेक कर वाओगे तब मैं तुम्हें बताता जाओंगा कि हाँ यह चीज़ यहां पर चेंज करने वाली थी लॉंग टर्म में अब क्या होगा कि धीरे धीरे तुम्हें इंटर लिंकेज बठानी आईगी वह इंटर लिंकेज से तुम यह जो ऐसे होता है इसके अंदर हर सब्जेक्ट को पॉलिटी, एकनॉमिक्स, इन्वायर्मेंट, ठीक है, आई यार, फिर, हिस्ट्री, जोग्रफी का भी अगर कुछ आगया, कहीं से भी और इनकी आपस में लिंकेजिस कैसे बठानी है, यह याद करना है यह बहुत इं हर सब्जेक्ट को जब भी पढ़ते हो, उसके मल्टिपल यूजेज ओवर टाइम तब भी समझाने लगते हैं, यह यह चीज यहां पर भी तो यूज हो सकती है, अब जब भी तुम कोई हेडिंग देखोगे, तुम्हारे सबसे पहले, जितने तुमने चीज़ें पढ़ी है हैं, उन सबको go-through करना जरूरी है अपने mind में, अब paper के end में, आपको हमेशा rough sheets होते हैं जो आपको, यूप से booklet देती है उसके end में 2 sheet हैं आपकी rough paper की होती है, ठीक हん, rough sheet हती होती हैं उसके उपर लिख इृप sheet, उसके उपर तुम किसी भी टॉपिक के उपर फ्रेमवर्ग बनाना शुरू कर सकते हैं तुम्हें जो जो पॉइंट याद आ रहा है वो लिखते जाओ जिस जिस सब्जेक्ट का याद आ रहा है वो लिखते जाओ ठीक है पर एक चीज़ ध्यान रखने वाली होते हैं विकोज शीटें दो ह सब्जेक्ट से अगर ऐसे तुम्हारा अच्छा होगा या बुरा होगा तुम खुल पेपर में बैठके जज़ कर सकते हो कि तुम्हें कहां स्टेंड अगर तुम्हें नॉलेज जो तुम्हें आईडिया जारे हैं वो सिर्फ एक या दो मैक्सिम्टीन सब्जेक्ट से ही आ तुम्हारे इसे में नहीं अच्छे नंबराने आई अगर तुम्हें चार-पांच संप जट से आइडिया जा अगे प्लस दो को तुम को एक्जामपल दे सकते हो रियल लाइफ से होगया रिया स्टोरी से होगया रिया अपने आप तुम समझ लेना कि तुम बहुत ही अच्छा इस से लिखने वाले हो यह चीज आक्चली इस तरीके से देखने हैं तो जितना भी तुमने पढ़ा होगो उस चीज के रिकॉर्डिंग अनालिसिस करना होता है कि तुम्हें उस चीज की नॉलिज कितनी है और अंडर् कर पाओगे उतने अच्छी सब्जेक्ट से भी तुम पॉइंट्स निकाल पाओगे तो उस चीज को बारवर पढ़ना जरूरी है पहला तो यह फैक्टर अब कई ऐसे बहुत ही असान होते हैं दिखने में ऐसे ऐसे जो कॉमन टॉपिक्स हैं हमने अक्सर बात की होगी क्लास में और सब चीज में पर एक चीज याद रखना जो चीज असानी से अवेलिबल है वैसे हर कोई लिखेगा है अब उसके कारण प्रॉग्लम के यह तो तुमारा था इंटर्नल अब है एकस्टर्नल फैक्टर की बारी एक ऐसे दोनों सेक्शन में ऐसा होगा जो सबसे जादा लिख रहे हैं अब होता क्या है जो ऐसे को सबसे जादा लोग अटेम्ट करते हैं एक्जामिनर वो सेम टॉपिक बार बार पढ़ रहा है वहां पे चेक करता हूं उसके माइंड में हमेशा कंपारिजन जनरेट होगा कि यह उसने जादा बेटर लिखा था इसने नहीं लिख हैं ऐसे नहीं कि जबर दस्ती कोई और लिखने बैठ जो कि सबसे अलग होके पर पता ही नहीं लिख क्या रही है वह नहीं करना है अगर बाकी तीन में से लैट सबस्थ चार ऐसे तोटल यह कॉमन था जो तुमनें बार-बार सुना है और बहुत पता है कि इसकी नॉलिज हर आदमी कोई है यह वैसे क्राउस हो गया अब जो बाकी तीन बचे उसमें से सेकेंड जो तुम्हें आता है गो फरदार्ट वो टेंप्ट करो ठीक है क्योंकि अगर लेट सुपोस टोटल जो पंदरा हजार लोग अपियर हो रहे हैं आपके मेंस के पेपर में ठीक है पंदरा हजार में से अकसर यह होता है कि बारा हजार यही लिखके बटे है ठीक है बाकी तीन हजार ही बाकी तीन में बटे हो पहे हैं ठीक है और उसमें से भी आक्चली पॉसिबिल्टी यही है कि तुम ऐसे जो तुम्हारा सेकेंड बेस्ट है वह ऐसे पे भी एराउंड दो हजार लोग उसी को लिख रहे हो बाकी पांसों पांसों में बटाओ को ठेक है पर वो फिर एक्ट्राइडरी नॉलेज वाले लोग हैं उन्हें उस टॉपिक के पारे कहीं लौलिज होकी तुम भी हो सकते नॉलेज पढ़ने उन्हें से लेफिगम से लेश्फ फडो तुम्हें है यह नहीं आधा है िोन्य.णाट क्यूंकि सब्सक्रांट लिए मन फिदी नॉत जाधा चांसेंद्म्हाराएं इसक्षि क्षांट्यों से ब्लब्कọn और तो उन्होंने टेचर ने टेंट में सिखाया था आपके पंजाबी लांगविज का वेपर था तो उन्होंने क्लास में जाते हुए बस एक चीज बोली थी कि अटेंप्ट वो करना जो बाकी नहीं कर रहे हैं तब ही नंबर आएगी और अचली मेरी पंजाबी लांगविज की ज्यादा स्ट्रॉंग नहीं थी तब भी नंबर आगे हैं क्योंकि मैंने हर क्वेश्चन में वही ऑल्टरनेटिव रूटना बैट रहे हैं तो उस टाइम से मैं इस फिलोसिफी के साथ अचली स्टिक किया और तो मुझे लगता है यह यूपीएसी में भी मेरे लिए काम करता रहा है यह मेरे नंबर बहुत ही बेटर आते रहे हैं इस कारण मैं तुम्हें इसी फिलोसिफी के साथ स्टिक करने काऊंगा कि हमेशा उस तरफ जाओ देखो टॉपिक सारे हमेशा कवर हो सकते हैं ऐसा अगर बहुत ही लिमिटेड नॉलेज में तुम्हें क्रीट हो जाते हैं ठीक है तो अगर कोई टॉपिक तुम्हें बहुत ही लिमिट कर रहा है न फिर वह इससे को अटिम्ट मत करना हो फिर तुम अपने आपको आच्छली साइड पर जाने की जगह ना नुकसान कर जाओग ठीक है यह जान पूच के सबसे असान चीज़ें डाली होते हैं अक्सर यह चीज़ कोई गाइड नहीं करता और जात तर लोग इसे ट्राप में फसते हैं ठीक है अब सेक्शन एसे शुरू करते हैं लाइफ इस लॉंग जर्णी बिट्वीन बींग इन बींग हुमेन बहुत यह अच्छा टॉपिक क्या मतलब है इसका लेखो डिसकेशन का सेशन है राम से जो भी तुमारे मन में आता है सोचना ही है तो कुछ में मन में आता है ऑनलाइन मील अपना माइक अन्म्यूट करो है हिंदी कट आपके पास है शेयर कर सकते हैं ठेक है इंगलिश वाले आपका रहो देखो इंसान और इंसानियत में क्या फरक है यह पुछा यह बोला नहीं गया यह तुम्हें बोला गया है कि देखो तुम बॉन हुए था ऐसा हीमन बींग तुम आज भी एक हीमन बींग हो पर क्या तुम में एक हुमेन हुमन किस चीज को बोलते हैं हुमानिटी से जुड़ी चीज है यह में क्या है इस वर्ड का मतलब क्या है कि में का मतलब होता है किसी की तरफ काइटनेस चो करना ठेक है प्रॉग्रेसिव थौट्स रखना चाहे वो इन्वायरमेंट हो उसकी प्रोटेक्शन के लिवाथ किसी से तुम रिस्पेटफुली पेश आ रहे हो इसे की हेल्पिंग के लिए हेल्पिंग हैंट किसी की हमेशा त्यार हो इसे लिए लिए लुग जर्नी बिट्वीं इन्सान तो हर कोई यह पर हर कोई कि यह sentiments वोल्ड नहीं करता एक इन्सान होने में और एक इन्सानियत रखने में जो फरक है यह बहुत यह बड़ी जर्नी है तो यह ऐसे होगा अगर तुमने यह एसे लिखना है इस एसे में क्या होगा यह इसे को अपने आप में तुम्हें जर्नी की तरह डिफाइन करो नहीं ह यह चीजों में अब बाकी चीजें देखो जो सब्जेक्ट्स है ना सब्जेक्ट्स एक्जाम्पल के तौर पर आएंगे अगर मैं तुम्हें इसके डिरेक्शन दो कैसे लिखा जाएगा इसे स्टार्ट फाम वेरी चाइल्ड होड ठेक है उसमें चाइल्ड से लेके तुमने अब अब बना रहा हूं मैंने अभी विपर देखा है ठेक है तो मैं अभी सोच के बता रहा हूं क्या कर सकते हैं तो यह जो फ्लो है अब इसके बीच में तुम सबसे पहले एडूकेशन एक्सपीरिंस जोड सकते हैं एडूकेशन में किस दीजें लर्निंग में आती है ठेक है उसके बीच में कोई अगर स्टोरी जोडना चाहते हो तुम्हें लगता होगा कि जो बच्पन में मौरल साइंस के कहानिया पड़ी अब वो फालतो है लाइक में नहीं अ तो एडूकेशन उसके बाद अगली चीज जो तुम लाइफ में फेस होती है वो है लाइफ एक्सपीरिंस अब लाइफ एक्सपीरिंस को हम बहुत सारी चीज़ों से जोड देंगा उसमें हमने सब्सक्राइब कोई इंवायर्मेंट से कोई एक्जांपल है को इंटरनाशनल करने में बिता दी जो क्या करते हैं क्रॉनिक डिजीज से सफर कर रहे थे तभी वह इतनी फेमस होई है तो ऐसे फेमस परसनालिटीस कभी में बीच में एक्जांपल डालूगा ठीक है एकनॉमिक्स में ठीक है एकनॉमिक्स में भी तुम यह चीज़ बो सकते हैं पैसे कमाना तो सबको सिखाया गया है पर्ट डूइंग बिजनस वाइल बिंग काइंड और ऑनेस्ट वो जरूरी है एक बेजन और ऑनेस्ट बिजनस इन दोनों चीज़ों में फरक शो कर सकते हैं ठेक है बिजनस भी है जो ठगी मार के भी किया जैसकता है तो अप्धी वाला पार्ट उ तो एक्जामिनर को दिख रहा है कि हाँ तुम हुमेन कंडिशन को हर फील्ड में डिफाइन कर रहे हो और और जाते हुए जो विज्जम और उसके साथ गेंड की हुई तुम एक ऐसे दो परसंस की लाइफ कंपेर करके बाइद दखा सकते हो जो एक परसंस वह अपने क्रिस्मस कारल की स्टोरी पड़ी है ना जो त्री गोस्ट ऑफ दी क्रिस्मस पास प्रेजंट और फ्यूचर याद है यह नहीं याद है यह स्टोरी ज्याद है नहीं ज़रूरी होती है तो बेसिकली एक बहुत ही खडूस सा परसंस होता है वेरी रिच और बहुत ही खडूस उसका नाम अब मैं भी बोल गया है इस क्रूश था कहता हूँ जो भी था उस इतना क्रूल रहा है ठीक है उसे सारे पैसे खुद कुमाएं बल्कि जो उसके वर्कर्ज हैं वो सफर करते रहे हैं उन्हें अच्छे से खाना देता है प्रेजेंट में वह एक उसके वर्कर के वहाँ से लेकी जाता है जिसे वह आच्छली प्रॉपर सालरी तक नहीं देता ह है ठीक है एक ब्रेड का लोफ उसके ग्रिस्मस की रात को सारी फैमिली खा रही है ठीक है और वह तब भी अपना जो मालिक है उसकी वेल्बिंग मांग रहे हैं ठीक है और फ्यूचर में दखाते हैं जब उसकी डेथ हो जाती है उसकी डेथ के टाइम कोई भी नहीं आता उस साथ सेंटिमेंट्स को टच करके नंबर चीनने जा सकते हैं ठीक है तो ऐसे यह जो बच्पन पर पड़ी कहानी है अब मुझे भी एक्जार्टली याद नी पर पेपर देना होता है तब यह सारी कहानिया पढ़के जानी होती है ज़रूरी होता है ठीक है तो मॉरल साइंस प इससे या तो मैं डेड़ फेक्ट लिखता हूं है कहाने सब्सक्राइब कभी निमगे जाते हैं कि अगर तुम एसे में फैक्ट लिखरे हो तो तुम्हें वैसे नंबर नीमिलने वाला के कितनी हंगर है क्या है कुछ है अंलेस तुम कोई farmer society ऐसी चीजों पर वह लिख रहे हो ठीक है कुछ साल पहले आया था वह ऐसे ऐसे इस फैक्ट मांगते हैं ठीक है पर यह बाकी सारे ऐसे हमेशा ऑल्वेस सेंटिमेंट के होते हैं क्योंकि ऐसे का जो पेपर है यह आपकी राइटिंग स्किल को टेस्ट करने के लिए बना फैक्ट्व नॉलेज और बाकी नॉलेज के लिए बाकी पेपर्स भी हैं जहां पर फैक्ट आ जाएगे यह प्रॉपर फ्लो के लिए कि तुम पहले पैराग्राफ से एंड वाले पैराग्राफ तक कैसा लिंक करते हो है कि तो आजकल एक वह भी यहांनर फेमस होता जां रहता लाइघ करीर अप्शन स्टैंडडब कोमेडियन को यूट्व पे लाइव देखा है लाइब नहीं भी देखोगा उनलाइन तो देखा है स्टांडड़ कमेडियन्स की एक बात हमेशा याद रखना वो जो जोग सबसे पहले मारेंगे न वो एंड में वही जोग को कहीं न कहीं लिंक करेंगे और वो उनकी स्क्रिप्ट का सबसे बड़ा हिस्सा होता है है यह हमेशा स्टांड़ उप को और ने कोई स्क्रिप्ट में जोग मारा होगा एंड में वह जोग हमेशा है किसी और इसलेंस के साथ चोड़के इसलिए वो वीडियोस हिट होती है नहीं तो नहीं है तो यह चीज ऐसे काम करती है कोई चीज यहां पे अप्लाइट नहीं है चलो सेकेंड है mindful manifesto is the catalyst towards tranquil self ठेक है तो यह वह ऐसे है अगर समझ आ गया तो लिखना नहीं तो छोड़ देना mindful manifesto is the catalyst of tranquil self कि अगर तुम्हें अपने आपकी awareness रानी है या अपने आपकी self growth करानी है तो तुम्हें सबसे पहले अपना माइंड वैसा बनाओ उससे अपने आपको पहले समझो क्या कमिया हैं क्या स्ट्रेंट्स हैं और उसके थूरू ही तुम लाइफ में एक बेटर प्रोसेस के थूरू जासे तो यह ऐसे का वह मतलब है ठीक है तो इसमें एक अलगलग एक्जामपल कहीं पर कैसे कोई वीक्निस उन्हें कैसे स्ट्रेंट्स बनाया जा सकता है कैसे दूर की जा सकती है इस हरे चीज़ों से डिफाइन किया सकता है ठीक है जो मुझे फस्ट आइडिया आ रहे हैं मैं उसलिए कोडिंग बता रहा हूं थर्ड शिप डूनाट सेंग विकॉस ऑफ वाटर रांट देम शिप सेंग विकॉस ऑफ वाटर देट गेट्स इंटू देम फिर से आपकी देखो सारे मौरल साइंस जुड़े हुए ऐसे पिछले तीन-चार साल से सारा मौरल साइंस यह आ रहा है एसे मैं तो इसका मतलब कर इस और दो बुराही से एलेक्टिट वो सकता है त Kingdom बॉराहीं से इनियुटे बिलेट हो सब्ता है थेक मैं रहारे साल लेगे तुम्हें डिसकरेज करने लिए पर आक्चुली तुम क्या डिस्करेज होते हो यर नहीं होते तुम्हारे उपर है तुम शेटों वह पानी है कि शेट को तब तक फर्क नहीं पड़ता है तो अगर लोकों की मिंटालिटी पूसेट कर रही है तो गलती अच्छली दुम्हारी है लोग तो सारी नेगिटिव है कुछ तो लोग कहेंगे लोगों का काम कुछ कहना ठेक है पर अपना माइंड सेट वैसे बिल्ड करना यह उसके उपर है ठेक है तो इसमें लोगों की कोई रभी खुद अपनी तरव से क्योई स्टोरी क्रेड कर सकते हों कि नो कहीं अगें करते फुर्षर वह को ईपरसं ठाव उस नहीं वपायेगा यह अब इस चीज को जब जोड़ना है अब हर सब्जेक्ट से जोड़ोगी वह अब टेकी बाट है तो कोई नो कोई ढूंडी लोगे पर एक स्टोरी से मैं तुम्हें कभी बताया कुछ नहीं होता तो मैं हर चीज से जोड़ना ज़रूरी है ठीक है तो अब क्या क्या सब्जेक्ट यूज़ कर सकते हैं उस तरीके से सोच के देख पैना सबसे पहले पॉलिटिक्स में एक्जामपल ले सकते हैं गांधियन पॉलिटिक्स का बेसिकली अब मैं हिस्ट्री चलोगे इसे हिस्टॉरिकल ले लो पॉलिटिक्स का बात हुए सोचते हैं हिस्ट्री के एक्जामपल के दॉर्ट पर ले लेंगे इंडिपेंडेंस से पहले की बात जो हम मॉडर्न इडिया में पढ़ेंगे भी हुआ क्या था नॉन कोपरेशन मुव्मेंट उससे पहले गांधी जी ने अपने कुछ रूल्स क्लियर किये थे वो थे सत्यग्राय के रूल्स कि अगर हम पॉलिटिक्स में जाएंगे या कहीं पर जंभी लाइफ में कोई भी मॉवमेंट में कहीं पर भी वाइलंस होगी कांधी जी ने साथ किसाभ बैक आउट कर लिया चाहे वो जितनी मरजी सकसे सकस के पास हो पर वाइलेंस के वो साथ कभी नहीं खड़े ठीक है अब यहां पर इस एक्जाम्पल को मैं उसके साथ कैस्ट जोड़ेंगा कि बेसिकली देखो सक्सेस पाने के लिए गांदी जी के माइंड में एक वर यह आ सकता था कि हां वाइलेंस को भी अपना लेते हैं क्योंकि गोल तो वो अल्टीमेटरी मेरी प्रिंसिपल लाइफ की उपर डामेज है ठीक है शिप को हमेशा अपने आप से मैं एक सिंगल थॉट से मैं तो मैं पहले बोलके रखा है कि जोड़के मत रखना उस चीज को बदलते रहना तो यहां पर अगर उनका प्रिंसिपल सत्यक रहे था उन् और अल्टीमेटली इंडिबेंडेंट्स आई है ठीक है और गांदी जी को पुरे वर्ल्ड वर्ट जाना जाता है ठीक है ऐसे एक्जाम्पल्स आपने हर चीज में तो शिप को बदल बदल के कंसेडर करो ठीक है जब सोचने बैठते हो यह भी मैंने अभी अभी गांदी जी ठीक है तो एक बारी आज बाकी में डिस्कुस कर दोना पर एक बारी एक एसेज के उपर एक घर जाके अच्छे से उसके बाद विचार भी करना है ठीक है फोर्थ है सिंप्लिसिटी इस दी अल्टिमेट सोफिस्टिकेशन देखो सोफिस्टिकेटेड लाइफ किस चीज को त अधिक क्या होता है कि अधिक अधिक क्लीन प्रेजंटेशन जाहे हूँ आपके बोलने के ढग में आपकी क्लोधिंग के ढग में है अपके माइंड में हर चीज में सोफिस्टिकेशन एक आक्ट ऑफ क्लीन लिविंग को पूला जाए है अगर वेलद्रेज्ट हो वेल गूरूंड हो प्को लोग सविस्टिकेटिट बोलने अगर आप अच्छे से लोकों से बात करते हो आपको लोग सफिस्टिकेटिट बो गर दो इसमें सिंप्ली सिंटी क्या रूल प्लेकरती है है कभी बिल्गेट्स को देखा कैसे कपटे डाल क्यों तरह फॉर्मल भी और तो डालता नियुक्त शर्ट डाली होती है स्वेटर डाली होती है फैन्ट डाली होती है और स्पोर्ट शूज डाले पर पैसे नहीं कपटे खरीपनें और उसकी जगह जितने भी यह आपके खासका जो बन रापपर्स है ठेक है यह पांच-पांच किलों के सोने की जेन डालके वह सब कुछ कभी भी किसी रापपर को तुम लाइफ में आजा आइडल नहीं सट करोगे यह हमेशा देख ले तो कभी यह नहीं को कि मुझे इसके जैसा बनना है लाइफ में पर बिल गेट्स एलाउन मस्क जेफ बेजोज इन सबको वैसे देखो यह जितनी सिंपल लिविंग से रह रहे हैं मुकेश अंबानी अपना लोकल एक्जामपल ले लो मुकेश अंबानी को देखना कभी भी को इतना वेल ड्रेस नहीं होता हो उससे लेना देना क्या है तो अपने अब को प्रेजेंट कैसे कर रहे हैं तो सेब्ली सिटी प्रमोट से लेके जाओगे से शुरू करना एक साइड से दूसरे वर्ड तक जाएंगे सेंपली सिटी लाइफ में क्या क्या प्रमोट करती हैं पहले वह चीज़े बताएंगे तो उसका फ्लो एक तरह से होना पॉसिवेटी प्रमोट करती है ठीक है अटल भिहरी वाजपरी पॉलिटीक्स का एग्जामपल होगा पॉलिटीक्स में जाएंगे तो लगले मनोहर पारी करते बगालो अटल भिहरी वाजपरी क्योंकि बहुत बड़े पॉलिक और रही हैं और दॉक्टर मनमोहन सिंग भी बिलकुल ठेक है पर हमेशा कोशिश किया करो उनके एक्जामपल लिया करो यहां तो जो करेंट पॉलिटिक्स पें इनवाल्ड नहीं है क्योंकि चाहें वो रिटायर होना चाते हैं पर पिछारे कॉंग्रेस रिटायर नहीं होने देदी नहीं तो इसलिए go for the examples जो डिरेक्ली पॉलिटिक्स से नहीं जुड़े हुए क्योंकि हमने किसी के पॉलिटिकल व्यूज को नहीं हिट करना ठीक है तो उस तरीके से अडल बिहारी वाजपाई को opposition और प्रेजेंट गवर्मेंट दोनों ही रिस्पेक्ट देती है अगर अडल बिहारी वाजपाई कर लोगे उससे पीछे जाना है पीवी नर्सेमा राओ उनके उस पर चले जाओ पीवी नर्सेमा राओ धोती और वो सब को डालके सिंपल लाइफ जी रहे थे अगलों ने इंडिया के लिए जो किया है किसी चीज से कम नहीं है ठीक है तो इसमें तुमने सुफिस्टिकेशन जो वर्ड है वो अल्टीमेटली डिफाइन करना है ऐसा परसनालिटी और तुमने चान की तरफ लेके जाना है लोगों की परसनाल नौलेज एक साल में इनके रिगार्डिंग बनेगी तो यह जो चीज़ें हम पढ़ते जाएंगे इन्हें इस तरीके से याद रखना है कि जो महान महान हस्तिया है उनके कहीं नहीं एक्जांपल बन सकते हैं ठीक है उनकी परसनालिटी को उनके कहीं किसी भी चीज को कहीं प पॉलिटिक्स में से पीजे अब्तुलकलाम इंवार्मेंट में से सलीम अली इनका एक्जांपल हो गया तो यह अलग लग लोग आपकी सुफिस्टिकेशन मलब सिंपल लिविंग सिंपल लिविंग के थुरू इन्होंने आसपास के लोकों को अपने चाम अपनी परसनालिट करिज्मा में करिज्मा वही अल्टिमेटली सुफिस्टिकेशन है ठीक है अम मैंनर टू प्रेजेंट मैंनर टू टॉक मलब तुम्हारे और एसे में से यह वर्डिंग आनी चाहिए मलब लिखना कहीं नहीं है पर यह ऐसे खुद बोलता हो दिखना चाहिए कि अल्टिमेटल सब्सक्राइब करने हैं तो यह तरीके से होगा है अब यह तुम्हारे उपर है कि तुम इनमें से कौन सा इससे टेंट करोगे क्या लगता है कौन सा इससे करोगे पिप्स वाला सर जैदेव आपने के बुला थर्ड बन सर थर्ड बन बाकी अपना अनेस्ट वियू कोई भी किसी यू सेड़ जा सकते हो और जिस वारों क्या लगता है कौन सा चारह में से बाकी भी मैसिज पर लिखके बता सकते हैं लिक्षा सिंप्लिसिटी पलका फोर बाकी हांजी उमेद सेकेंड माइंडफुल मैनिफेस्टिस दिक आडलेस टुदे ट्रांकुल सेल्फ तुम उनमें पांत सुमें से होगे यह मैं पहले बता रहा हूँ इन चारों में से सबसे मुश्किल सेकेंड वाला है सेकेंड वाले को आक्चली अटेंप्ट करने वाले ही मैक्सिमम पांसो लोग हो पर वो अब यह देख लो कि आक्चली में क्या आता है स्पियर का देखें कितना सोचपा होगे हांजी साक्षी अब आपको पता चलिए किसने कौन साइसे घर से लिखना है ठीक है तो जो ऑनलाइन में बैठे हैं देखो कोई ऐसे तुम अच्छा लिखाओं अब आपने देखो जिन्होंने घर पर बैठे हुए कोई बहुत अच्छे से मिलेंगे मैं तुम्हें सेक्शन बी में से भी कोई एसे नहीं दूंगा सिर्फ एक ऐसे दूंगा एक ऐसे ही तुम्हारा बहुत टाइम कंजिम कर देखें एसे को सोचना अलगलग विचार करना उसके उपर नेट पर रिसर्च करना किसी और ने एसे नेट पर लिखा हुए वो मत पढ़ने बैठाना खुद रिसर्च करना जो तुमने थौट रखा है देखो होगा क्या चाहे तुमने नहीं भी अच्छे ऐसे लिखा पर उसकी जग नहीं है कोई फाक्ट पढ़ लिए तो तुमने चूस किया था तो तुमारा यह वीकेंड का काम हो जाएगा ठीक है सिर्फ सेक्शन एमें से कर लो सेक्शन भी चाहे रहने देना चलो अब सेक्शन भी की तरब करें कल्चर इस वट वी आर सिविलाइजेशन इस वट वी हाव अब इसका क्या मतलब है कल्चर इस वट वी आर सिविलाइजेशन इस वट वी हाव सिविलाइजेशन क्या अब से पहले आज तुम एक सिविलाइज वोल्ड में रहते हो क्या है आज की सिविलाइजेशन आज की सिविलाइजेशन को कहते हैं मौडरन सिविलाइजेशन क्या है देखो पुराने जमाने में क्या होता था एक स्पेसिविक जोग्रफी के अंदर अंदर सिविलाइजेशन लिमिटेड होते थी तो अब खुद सोचो अगर मैं यह कह रहा हूं कि पुरी दुनिया एक civilization है माक्सिम जो कंट्री से विलाइस का मतलब वहता है जो एक प्रॉपर सोसाइटी के रूल्स पॉलिटिक्स के रूल्स अबाइड करते हुए रहते हैं लोग वो एक civilization में होते हैं तो हमारी जो पुरी दुनिया में कुछ रूल्स सेट हुए हुए है चाहे वो ट्रेड के हुँ चाहे वो पॉलिटिक्स के हुँ चाहे वो सोसाइटी के अपने मॉरल्स हो क्या आज तुम्हारा बंद करें कि मैं किसी को जाके गुलाम रख लेता हूं रख पाओगे क्यों चोरिचे पर रख लो कौन रोक रहा है पर नहीं रख पाओगे क्योंकि तुम्हें अगर तो तुम्हारे अंदर मॉरल्स हैं तो तुम्हें अपने वहिट करेगा कि आज की तुम्हारे सिवलाइस सोसाइटी स्लेवरी को प्रमोट नहीं तो इस सिवलाइजेशन कॉमन रूल्स सेट अफ रूल्स होगे ना पूरे समाज के यह सिवलाइजेशन होते हैं पर क्या पूरी दुनिया का कल्चर एक है क्या इंडिया के अंदर ही कलचर एक है नहीं तो हर जोग्रफी कल्छर बढ़या पढ़ रहे तो कि वियर जोगर्फी लोकल फूड लोककल क्लो इस से लाम्ट इस यह करती है कि आ आप कि सलय को करते हैं तो हमारी civilization जो है एक multiple cultural civilization modern cultural civilization आब यह कल्चर हम है civilization में हम रहते हैं यह तो तुमने इस में से जो फ्लोव क्रिएट करना है कि इसे का से किल्चिरल डायवर्सिटी करते और आसे कि अलग लग फिल्ड में जब इंट्राक्ट करते हैं सब्जेक्ट वाइज यह बन सकता है राम से चांडर्ड रूल सेट होगे कि डिक्टेटरिशिप को दुनिया नहीं पसंद करती डेमोक्रेसी एक सिवलाइजेशन का रूल बनता जा रहा है ठीक है तो कल्चरल फिनॉमेना से कैसे सिवलाइजेशन की फिनॉमेना तो कल्चर में अगर फ्रीडम होगी तो स्पीच वह अपने आप सिवलाइजेशन में देखे अगर तुम्हारी कल्चर में इंवायर्मेंट को इंपॉर्टेंस दी जाती है इसमें तुम एक्जांपल के तौर पे हिस्ट्री में जाके वेदास को मेंशन कर सकते हो वेद जो है आपके हिंद दुनिया में ग्लोबल वार्मिंग का इश्यू है और उसके रिगार्डिंग जो अवेर्नेस जनरेट करनी चाहिए और जो पूरी सिवलाइजेशन को एक साथ आक्ट करना चाहिए उसे तुम वेदा से कनेक्ट कर सकते हैं तो मैंने इंवायर्मेंट को हिस्ट्री से कनेक्ट किया है हुआ है कि में चीज़ां को कनेक्ट करते करते कैसे कंटर्स इंट्रट कर रहे और वह एक ग्लोबलाइज़ बोल्ड की सिवलाइजेशन कॉम्ट सिवलाइजेशन क्रेट कर रहे है इस फिनॉमेना की तरफ जान है यह होगा बहुत ही बहुत अच्छा टॉपिक है बह economic prosperity without social justice is meaningless अब ये वैसे आपकी प्रियेंबल से भी इसकी शिर्वामला प्रियेंबल पॉलिटिक्स में इसे प्रियेंबल में भी लेके जा सकते हो ठेक है फिर economics तो तुम अपने भी जोड़ दोगे अब इसमें है क्या तो जब तक एकनॉमिक प्रसपारिटी नहीं होगी तब तक सोसाइटी में कभी जस्टिस नहीं सकता अब ये कैसे हैं इन दोनों सबसे पहले इतनी हाफ स्टेटमेंट का क्या मिनिग है वो देखते हैं स्टेटमेंट को हमेशा जो बड़े ऐसे की कुश्चन होते हैं उन्हें ह हाफ आफ तोड़के देखा करो उनमें से भी लगला मतलब निकला है नो सुशल जस्टिस विदाउड एकनॉमिक प्रसपारिटी क्या हता है कि समाज पैसे कमाए समाज हमीर होता जाए मतलब आज अगर किसी के पास खाना नहीं है कुछ नहीं है क्या उसी तरह से सोश्ट सोस कि ना तुम्हें तुम कैसे डिस्कृमिनेट करते हो यह तुमने देखा होगा टलीज चलो तुम्हारे उपर नहीं इल्जाम लगाते तुमने ससाइटे में चीज़ देखी होगी एक साइकल वाला जाके BMW में टक्कर मारता है और एक दूसरी गाड़ी वाला जाके BMW में टक्कर मारता है लोग पहले जाके किसका कॉलर पकड़ते हैं अब दूसरे बारी भी तुम नॉर्मली खड़े हो अब तुम खड़े हो साइकल वाला साइड से जा रहा तो उससे थोड़ा साइकल स्लिप हुआ और लग गी गाड़ी से निकल के आओगे तुम बार बठेरी बारी चॉंक लाओ पर दिखता है झाल दिखता है तुम पर यह जाए चौंक में निकलते ही ऑट वालों को मारना लग जाएंगे वह तो पूंपने साथ वालों से कहेंगे चल कोईनी नहीं अस पर गुस्था निकाल रहे हो जिसके पास इक्वास्पर प्रॉस्पारिटी नहीं है कि बल्क जाए दूसरे ने बढ़ा डालना हो ठीक है क्योंकि सोशल जस्टिस कहीं न कहीं इकनॉमिक प्रॉस्पारिटी से जुड़े अगर जो यह ट्रीटमेंट जो है यह इसी स्टेटमेंट को रिप्रेजेंट करते हैं बनाव यह जो मैंने एक्जाम्पल दी इसके बाद पर इकनॉ तो आप ब्रॉस्पारिटी विदाओट सोशल जस्टिस अगर मैं कहरों कि समाज में पैसा आ रहा है पर वह पैसा बरापर बट नहीं रहा तो नहीं हुआ है अगर एक साइड पर लोग हद से जादा मीर हो रहे हैं और दूसरे साइट पर लोगों खाना भी नहीं मिल रहा है ठीक है तो ये उसका मतलब है तो इसमें अब जो मेरे दिमाग में आ रहे हैं मैं उसी चीज को बदल के इसमें लिख देता वो मुवी आई थी ना रणवीर सिंग की जो गली बॉइब गली बॉइब उसमें गाना आता है कैसी एदूरी एक सैड़ बड़ी बिल्डिंग खड़ी और दूसरे सैड़ बच्ची भुकी सोरी तो वह हिंदी में ऐसा रहा है तो जितना को मुझे वो गाना याद आ रहा है जैसे ही लाइन याद इसमें किस तरह इंग्रिश में घुमाकर इसकी अलग कहानी बनाके यह लिए देता किसी को ना पता चाहता है उसने उस पूरे गाने में यह सोशल प्रॉस्पारिटी और सोशल इंजस्टिस के बारे ही है होगा एकनॉमिक प्रॉस्पारिटी और उसे क इसstillते हैं है वही एसे कि उसने यह दिए हुगे कि इसमिक से जुटा की है लिए यह लगए दूरी कैसी मजबूरी वह नहीं करना पर इसी से देखो उसने अब मैं एक्जाम्पल देखो मेरे बाइचांस माइंड में एक कुशन पढ़ते हुए वही चीज आई तो आज इसके बाद वो गाना सुनके देखना तो हमें इसका सारा कंटेक्स उस गाने में मिल जाएंगा उसने सारा का सारा एसे तुम्हारे लिखके दिया हुए पर उसने गाना लिख रहा है तो उसने उसे को इलाबोरेट करके ऐसे लिख सकते हो तो ये होती है कि मूवीज या कोई भी चीज ही हामफुल नहीं होती तो इसे अल्टिमिटर डिराइब करते हो वही चीज स्माटर करते है ठीक है यूज हर चीज को करो ऐसे में ऐसे वही अच्छा है जो हर चीज को यूज कर सके ठीक है उसने तुम्हारे काम असान करके दिया है तो करो नेक्स थर्ड पेट्रियार्की इस दी लीस्ट नोटिस येट दी पर सोच्टी का मोस्ट सिग्निफिकेंट स्टक्चर है जिसके कारण सोचल इनिक्वालिटी क्रिएट होती है अब इसका एक्जांपल यह ऐसे तुम किसी भी हग तक भर सकते हो जो हमने डिसकेशन की है सब्सक्राइब करने में उसका एक्जांपल और सकते हैं यह तो बहुत एक्जांपल देदी है इसके तो यह तो बहुत कॉमन टॉपिक जो इसके उपर हम डिसक्शन कर चुकेंगे ठीक है और यह वो टॉपिक है जिसके उपर सेक्शन बी में से सबसे ज्यादा इससे लिए यह हंडर्ड परसेंट है ठीक है थर्ड ऐसे वो है जिस पर वही 12,000 लोग जो लिख रहे हैं ठीक है टेक्नोलोजी आज दी साइलेंट फैक्टर इन इंटरनाशनल रिलेशन्स यह बहुत अच्छा टॉपिक है और मॉडरन डे में बहुत ज्यादा इंपॉर्टेश रखता है टेक्नोलोजी इंटरनाशनल रिलेशन्स में बहुत बड़ा रोल प्ले करती हैं कैसे देखो कंट्रीज कभी भी अपनी टेक्नोलोजी शेर करना पसंद नी करते हैं अंटिल अनल तो अब जाके हमें यूएसे अपनी जो सबसे प्राइम टेक्नोलोजी उसका एक्सेस देखा तो यूएसे ने हमें सबसे पहले क्लोज उनके साथ बॉंडिंग बनाना मिलिट्री एक्सरसाइज करना कॉमन स्ट्राटिजिक फ्रंट्स पे काम करना पहले उस पर लेक्या आए हमें हमें स्ट्राटिजिक जीपीए से उसकी यूज करने से यूएसे ने डिसलाओ कर दिया था क्योंकि यूएसे पाकिस्तान के जादा क्लोज थो तो हमें बंकर्स की जो लोकेशन है आपके जो आपके 1999 में पाकिस्तान के इन फिल्ट्रेटर्स ने बंकर बना लिये थे हमा का आता है इस्रेल ने हमारी मदद की वो सारे बंकर्स को अडेंटिफाई करने तो इस्राइल से हमारे रिलेशन्स और बेटर हो गया है ठीक है तो यह टेक्नोलोजिकल डिप्लोमेसी के उपर क्वेशन है कि कैसे कंट्री पुलेटिकल और एकनॉमिक लिवरेज एक दूसरी के विवरेज रखने के लिए टेकनॉलोजी को बीच में फाक्टर कन्सिरटर करती है कि हम वो भी सुना होगा रफाईल के साथ एक डीउची जो हुई हैँ है कुछ वख भी करते हैं वो हमें उसकी देदेंगे तो यह उसके उपर तो इसमें IR का ही एड़ इन अदर उंदर ही हर चीज को मेंशन करना है तो तुम्हारी जो ओवर और आउटलुक ऐसे के दिखती है वह बहुत बोरिंग दिखती है जो एक सब्जेक्ट के बारे आपके ऐसे बात करते हैं इन ऐसे को कोशिश करना वाइड करना क्योंकि यह अपने आप में नंबर करवाएं क्योंकि यह दिखने में ही चाहे तुम अल आपने अब में बोरिंग हो जाता है तो एक अगर सब्जेक्ट यह वो एसे होते हैं जो जान बूछ के हर साल एक सब्जेक्ट की ही बात करेगा या हर साल होता है पर यह ऐसे को अवईड करना होता है यह सबसजादा लोग इन्हें भी आउट करते हैं क्योंकि यह बहुत ही शोच्ट के सोचे नहीं व openness जाना चर। धिकृत शनुरहर यो फस्त नहीं है। एंसे ही फ्रकम जने ऐसे नंबर पर violent के उतने जाहरा चांस से होते हैं तो आम पूंड़े लेक्श यह नहीं को मैंने फ़ले वही बोला दिश Scottish कि अब लेक्टर के स्टार्टिंग से दुबार से देख लेना रिकॉर्डिंग तो उसमें मैंने वही बुल रहे हैं मिलकुल ठीक है जैसे मैंने आपको पहले बताए होगा तो यह जीज कि अब इसकी कोई बुक ने वहीं होगी जो मार्किन में बुक साती भी है वो सिर्फ प्रॉड है ठीक है और कुछ नहीं है हर उससे जो लिखा हुआ है वो एक ही सुजेक्ट एक ही चीज बारे बात करता है यह अल्टिमेट ली देखो जो जो तुम लाइफ में देखो मैं तु पर जीना छोड़ दो ठीक है गाने सुनने मूवीज देखनी यह अपनी खुद की एंटर्टेइन्मेंट और मेंटल हेल्थ के लिए जरूरी है तो यह भी ऐसा नहीं पर इसका मतों यह नहीं कि रोजी मूवीज देखने बटे हुए क्योंकि सर ने कहते है ठीक है पर महीने 15 सब्सक्राइब कोई एक बोर हो जाए तो बंदा एक आता घंटा इन चीजह में बिता सकते है ठीक है पर वह अल्टीमेटली तुम्हें प्रोड़क्टिविटी में आड़ करें मूवीज यह कुछ भी वह ऐसा देखो जो कहीं नहीं कि सोशल कॉसे और चीज से जोड़ी है क् कुछ ना कुछ उसका ठीक है तो मीनिंग्फुल मूवीज देखो ले रहे यह था ऐसे पेपर डिसकुशन अब जो आपको दिया है वो अटेम्ट भी करके देख लाए